दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको इस तरह का लोगो बनाना सिखाने वाला हूं, जो कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, जिसे आप अपने Telegram Channel पर भी लगा सकते हैं और आप अपने Instagram की प्रोफाइल पर भी लगा सकते हैं। ठीक है, तो किस तरीके से क्रिएट करेंगे आज के इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं। वीडियो छोटी सी होगी, कंप्लीट देखना, बहुत ही अच्छी वीडियो है। अगर आपको वीडियो पसंद आती हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ। अगर आपका कोई भी सवाल है तो नीचे कॉमेंट करके पूछ सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू कर। सबसे पहले ओपन करेंगे pixelLab ऐप को। आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको 4 नंबर वाले ऑप्शंस पर क्लिक करना है। साइड में स्लाइड करेंगे, फ्रॉम गैलरी पर क्लिक करेंगे। 3 से 4 बैकग्राउंड मैं आपको दे दूंगा। जो, जो बैकग्राउंड आपको अच्छा लगता है लोगो के लिए तो वो बैकग्राउंड आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। अच्छे से अच्छे मैं आपको 4 एच डी बैकग्राउंड दे दूंगा। तो यहाँ पर मैंने इस बैकग्राउंड को सिलेक्ट किया, ये मुझे अच्छा लग रहा है। उसके बाद आप राइट पर क्लिक करेंगे। लोगो यहाँ पर ऐड होने के बाद यहाँ पर न्यू टेक्स्ट है, इस पर आप डबल टैप करेंगे और इसके अंदर नाम लिखेंगे जिस भी नाम का आप लोगो बनाना चाहते हैं। कि आप जिस भी नाम का लोगो क्रिएट करना चाहते हैं उस नाम को जस्ट आप यहाँ पर टाइप करेंगे। एग्जाम्पल मैं लिख देता हूँ एस के, उसके बाद ओके पर आप क्लिक करेंगे। अपने नेम को इस तरीके से बड़ा रख लेंगे। उसके बाद ए पर क्लिक करेंगे, साइड में स्लाइड करेंगे, फ़ॉन्ट पर क्लिक करेंगे, माई फ़ॉन्ट पर क्लिक करेंगे और ये वाला फ़ॉन्ट आप सिलेक्ट करेंगे, ओके पर क्लिक करेंगे। ये फ़ॉन्ट मैं आपको दे दूंगा, तो इस फ़ॉन्ट को आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे तो इस तरीके से आपका नाम आ जाएगा। अब आपको इस नेम के अंदर कलर डालना होगा, तो वो किस तरीके से डालेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। लोगो पर क्लिक करेंगे, साइड में स्लाइड करेंगे, यहाँ पर टेक्स्ट रोड पर क्लिक करेंगे, इमेज पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर मैं आपको कलर्स दे दूंगा, तो वो कलर आपको यहाँ पर ऐड करना होगा इस तरह का, जो कि मैंने यहाँ पर मल्टीपल पहले कर रखा था। आप राइट पर क्लिक करेंगे, उसके बाद इसको इनेबल कर देंगे इसको और इस कलर को यहाँ पर एडजस्ट कर लेंगे इस तरीके से। उसके बाद राइट पर क्लिक कर देंगे, साइड में स्लाइड करेंगे, यहाँ पर इसका साइडो इनेबल कर देंगे इस तरीके से और यहाँ पर ब्लैक कलर सेलेक्ट करेंगे। इस पर लाइन को थोड़ा कम कर लेंगे, सेकंड वाली को, थर्ड वाली को थोड़ा इंक्रीज करेंगे इस तरीके से और इससे नीचे वाली लाइन को थोड़ा सा इस तरीके से ले लेंगे। इसके बाद राइट पर आप क्लिक कर देंगे तो आपका नेम इस तरीके से यहाँ पर आ जाएगा। उसके बाद इस पर टैप करेंगे, साइड में स्लाइड करेंगे, इसको यहाँ पर इनेबल कर देंगे और इसको इस तरीके से रोटेट करेंगे 16 तक। उसके बाद इस लाइन को थोड़ा इंक्रीज करेंगे, सेकंड वाली लाइन को इंक्रीज करेंगे, थर्ड वाली लाइन को थोड़ा कम करेंगे, यहाँ पर थोड़ा और इंक्रीज कर देते हैं, काफ़ी अच्छा लगेगा। उसके बाद इसको भी थोड़ा इंक्रीज करके राइट पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से आपका लोगो क्रिएट हो जाएगा, जो कि आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा लग रहा है। ठीक है, तो इसको आप यहाँ पर सेट कर देंगे। उसके बाद नीचे आप नाम लिखेंगे, जो भी आपका नाम है वो आप नाम लिखेंगे। नीचे लिख देता हूँ एग्जाम्पल शुभम, शिवम, जो भी आपका नेम है वो नाम आप यहाँ पर टाइप करेंगे।
यहाँ पर मैंने एग्जाम्पल के लिए लिख दिया शुभम एडिटर। उसके बाद ओके पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपका नेम आ जाएगा। नेम को आप छोटा करेंगे और जस्ट लोगो के नीचे साइड करेंगे। उसके बाद साइड में स्लाइड करेंगे, फ़ॉन्ट पर क्लिक करेंगे और माई फ़ॉन्ट पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको एक फ़ॉन्ट का यूज करना होगा, तो नीचे आप स्लाइड करेंगे, ये वाला फ़ॉन्ट आप सेलेक्ट करेंगे, ओके पर क्लिक करेंगे तो आपका नेम इस तरीके से आ जाएगा। आप अपने नेम को छोटा करेंगे, साइड में स्लाइड करेंगे और यहाँ पर इस पर क्लिक करेंगे, इसको इस तरीके से इंक्रीज कर लेंगे, ठीक है, और इंक्रीज कर लेंगे, राइट पर क्लिक करेंगे और अपने नेम को और छोटा कर लेंगे इस तरीके से। तो इतना काफ़ी यहाँ पर काफ़ी अच्छा लग रहा है, तो इतना रख लेंगे। उसके बाद नेम पर क्लिक करेंगे, साइड में स्लाइड करेंगे, साइडों पर क्लिक करेंगे, साइडों को इनेबल कर देंगे और इसको थोड़ा कम कर लेंगे, फोर काफ़ी है। उसके बाद राइट पर क्लिक करेंगे, आगे आ जाएंगे, इसके अंदर वाइट कलर ही रखेंगे। अब आपको नीचे थ्री लोगो ऐड करने होंगे अपने Telegram चैनल का और अपने Instagram का और अपने यूट्यूब का। अगर आप लगाना चाहते हैं तो लगा सकते हैं, नहीं लगाएंगे तो कोई, कोई बात नहीं है। तो आप उसके हिसाब से आप यहाँ पर नाम डाल देंगे, जो भी आपका टेलीग्राम का, Instagram का जो भी नाम हो। तो यहाँ पर मैं एग्जांपल बीच में क्लिक करके इंपोर्ट पर आप क्लिक करेंगे, थ्री लोगो मैं आपको दे दूंगा, तो वो लोगो को आप यहाँ पर ऐड करेंगे। लोगो को किस तरीके से ऐड करना है वो आप कंप्लीट देख लेना, क्योंकि लोगों में कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। तो लोगों को आप सिलेक्ट करेंगे, इस तरह का मिलेगा, राइट पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर लोगों के साइड में आपको ब्लैक कलर मिलेगा, तो साइड में स्लाइड करेंगे, इरेजर कलर पर क्लिक करेंगे, इसको इनेबल करेंगे, बीच में यहाँ पर क्लिक करके यहाँ पर ब्लैक कलर है तो यहाँ पर ले जाकर राइट पर क्लिक करेंगे तो ब्लैक कलर हट जाएगा। उसके बाद राइट पर क्लिक कर देंगे। अब देखिए बीच में जो वाइट कलर है ना, इसको भी हमें हटाना होगा, ठीक है। इसको हटाने के लिए क्या करेंगे, पहले आप साइड में टैप करेंगे, यहाँ पर ड्रॉप का ऑप्शन है, तो यहाँ पर कोई सा भी कलर की एक इस तरीके से लाइन डाल देंगे, राइट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद ये यहाँ पर ये लाइन आ जाएगी। उसके बाद इसको टू बैक कर लेंगे, पीछे ले लेंगे, उसके ऊपर क्लिक करेंगे, नीचे क्लिक करेंगे और इस लाइन को और यहाँ पर Telegram चैनल के लोगों को सिलेक्ट करेंगे, नीचे क्लिक करके ओके पर क्लिक करेंगे तो दोनों एक हो जाएंगे। उसके बाद साइड में स्लाइड करेंगे, इरेजर कलर पर क्लिक करेंगे, इसको इनेबल करेंगे तो बीच में जो वाइट कलर था वो हट चुका है इस तरीके से, ठीक है। इस तरीके से हटने के बाद आप इसको साइड में टैप कर साइड में रख लेंगे। उसके बाद फिर से इंपोर्ट पर क्लिक करेंगे, Instagram का लोगो को सिलेक्ट करेंगे, राइट पर क्लिक करेंगे और इसका भी ब्लैक बैकग्राउंड हटाएंगे और उसके बाद मैंने जो बताया है वही पॉइंट डालेंगे, ऊपर से करेंगे और उसका भी जो वाइट कलर है वो भी आप रिमूव कर देंगे। यूट्यूब का भी इसी तरीके से आपको करना है, तो सेम प्रोसेस है, मैं फटाफट कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने तीनों लोगों के वाइट ब्लैक कलर को भी हटा दिया और बीच में से जो वाइट कलर था उसको भी मैंने हटा दिया, जो कि मैंने आपको पहले से बता दिया। तो आप इन लोगों को छोटा करेंगे और जस्ट आपने जो नाम लिखा है उसके नीचे सेट करेंगे तो तीनों जो लोगों की साइज है वो आपको सेम रखनी है और तीनों लोगों के बीच में थोड़ा-थोड़ा स्पेस यानी कि जगह आपको रख लेनी है। उसके बाद इनको एडिट करना होगा तो वो भी मैं आपको बता दूंगा। तो वीडियो को छोटे से ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं है, कंप्लीट देखना। अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो नीचे आपको लाइक का बटन मिल जाएगा, क्लिक करके लाइक कर लें और कमेंट कर दें।
आपके हिसाब से जो आपको अच्छा लगता है वो कमेंट आप कर सकते हैं। लोगो को आप सेट कर लेंगे, उसके बाद ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर नीचे क्लिक करके तीनों लोगों को सिलेक्ट करके नीचे क्लिक करके ओके कर देंगे तो तीनों लोगो एक हो जाएंगे। ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप आगे आ जाएंगे। अब आप इन लोगों को छोटा करेंगे, इतना काफ़ी है। यहाँ पर साइड करेंगे, साइड में स्लाइड करेंगे, यहाँ पर इसको इनेबल कर देंगे और इसको इस तरीके से रोटेट करेंगे चौदह, और उसके बाद इसको इंक्रीज करेंगे, इसको भी इंक्रीज करेंगे, इसको थोड़ा फुल इंक्रीज कर देंगे और इसको भी फुल इंक्रीज करके राइट पर क्लिक करेंगे और उसके बाद इस पर क्लिक करके इसका साइडो यहाँ पर इनेबल कर देंगे, लोगो का साइडो इनेबल कर देंगे और यहाँ पर इसको इस तरीके से सेट कर देंगे। तो देखते हैं लोगो आपका पूरी तरीके से यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अब आपको कुछ भी नहीं करना है, शेयर वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, डिफ़ॉल्ट पर क्लिक करेंगे, अल्ट्रा पर क्लिक करेंगे, सेव टू गैलरी पर क्लिक करेंगे। इस लोगो को आप अपने Instagram की प्रोफाइल पर या फिर अपने टेलीग्राम के चैनल पर लगा सकते हैं। अगर आपका कोई भी सवाल है तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं।